नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल MasterToyaj में। कृपया चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। कृपया वीडियो लास्ट तक देखें। I hope कि आप लोग पढ़ रहे होंगे। आज हम अपने इस वीडियो में CTET के पेपर एनालिसिस को देखेंगे। आज 23 जनवरी का एनालिसिस देखते हैं। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें दिया है, सौराष्ट्र गुजरात का पारंपरिक लोक कला रंगोली है। इसका सही आंसर है नागगुम्फन। नागगुम्फन नागगुम्फन क्या है? ये कढ़ाई और दीवारों को सजाने हेतु सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में प्रयोग किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, बछेंद्री पाल ने माउंट एवरेस्ट पर अपना पहला कदम कब रखा था? इसका सही आंसर है तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को। भारत की पहली और विश्व की पांचवी पर्वतारोही हैं बछेंद्री पाल, जिन्होंने दिन में एक बजकर सात मिनट पर आठ हज़ार नौ सौ मीटर ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, नेपाली नाम इसका सागर माथा है, माउंट एवरेस्ट का नेपाल में नाम सागर माथा है, पर कदम रखा और तिरालीस मिनट तक वह दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर रही। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई क्या है? तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 किलोमीटर है। इसका सही आंसर है 8850 किलोमीटर, जबकि एनसीईआरटी में 8900 किलोमीटर दिया गया है। CTET ने पिछले वर्ष इसका सही आंसर 8850 मीटर माना था। एडमंड हिलेरी, जो कि न्यूजीलैंड के निवासी हैं, और तेंजिंग नोर्गे नेपाल के निवासी हैं, ने माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहला मानव कदम रखा। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान ठंडा रेगिस्तान है? इसका सही आंसर है लेह लद्दाख। लद्दाख का इलाका सूखा, समतल और ठंडा रेगिस्तान है, जहां बहुत कम बारिश होती है और यहाँ पर स्वागत को जूले जूले कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ईवीएस पाठ्यक्रम में आज थीम के बारे में पूछा गया था, तो इसमें इसके छह थीम है और चार उप थीम है। तो थीम में सबसे पहला थीम है परिवार और मित्र, जिसके चार उप थीम है आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे। जबकि थीम दूसरा थीम है भोजन, तीसरा है पानी, चौथा है आवास, पांचवा है यात्रा और छठा है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के सापेक्ष राजस्थान और उत्तराखंड की दिशा, उत्तराखंड की दिशा निकालना है। तो यहाँ मध्य प्रदेश, यहाँ मैप है, तो यहाँ मध्य उत्तराखंड यहाँ पर है, ये उत्तराखंड है और राजस्थान, तो राजस्थान यहाँ पर है। तो मैप में हम क्या देखते हैं, सबसे पहले इधर ईस्ट है, इधर वेस्ट है, इधर नॉर्थ है, इधर साउथ है। तो ये, ये नॉर्थ ईस्ट होता है, ये साउथ वेस्ट होता, ये नॉर्थ वेस्ट, ये नॉर्थ वेस्ट है, ये साउथ वेस्ट है और ये साउथ ईस्ट है। तो यहाँ पर देखिए मध्य भोपाल से पूछा है उत्तराखंड, तो उत्तराखंड यह कौन सी दिशा है, यहाँ से ये हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट, ये नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा और ये राजस्थान हो जाएगा आपका साउथ वेस्ट। इसका सही आंसर है उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व। अगला क्वेश्चन है, वाद्य वाद्य यंत्र के प्रकार के बारे में पूछा गया था, तो इसका आंसर है तुम्बा, सारंगी, ढोल और खंजरी। इसका सही क्वेश्चन के बारे में नहीं पता, इसलिए डायरेक्ट इसका आंसर लिख दिया गया जितने भी प्रकार हैं। एक क्वेश्चन बार बार रिपीट किया जा रहा है CTET में कि गोलकुंडा के किले का मानचित्र दिया गया, इस मानचित्र की तली में पैमाना दिया गया जिस पर लिखा है एक सेमी बराबर एक सौ दस मीटर, तो ये बारह सेमी, तो ये पूछ रहा है एक सेमी बराबर एक सौ दस मीटर दिया है, तो पूछ रहा है इब्राहिम बुर्ज और मासा बुर्ज के बीच की दूरी बारह दशमलव नौ सेमी है, तो दोनों बुर्जों के बीच की वास्तविक दूरी, तो यहाँ हो जाएगा एक सेमी बराबर एक सौ दस है, तो बारह सेमी बराबर बारह दशमलव नौ सेमी, तो बारह दशमलव नौ गुणे एक सौ दस कर देंगे, ये हो जाएगा एक सौ उनतीस गुणे ग्यारह, यहाँ हो जाएगा ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह दूनी बाईस, नौ बाईस नौ इकतीस हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा तीन, ग्यारह का ग्यारह तीन चौदह, ये हो जाएगा एक दशमलव चार नौ चार एक नौ किलोमीटर हो जाएगा, मीटर में निकालेंगे हो जाएगा चौदह सौ उन्नीस मीटर। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश के उन तीन राज्यों का समूह कौन सा है जिनके समुद्र तट अरब सागर पर है? तो इसका सही आंसर है केरल, कर्नाटक और महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, सांप के जहर की दवाई कैसे बनाई जाती है? तो सांप के जहर की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है, जिसका नाम है सीरम। सीरम नामक दवा बनाया जाता है। सांप काटने पर उसके जहर की दवा उसी के जहर से बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि आ, आप यह बच्चों को कैसे समझाएं, मूंग की दाल को कैसे अंकुरित किया जाता है, आप यह कैसे बच्चों को समझाएंगे? मतलब इसका ये क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था, उसमें इसका आंसर अपने उसमें दिया गया था जिसके बारे में पता नहीं है। केंद्र शासित प्रदेश के बारे में पूछा गया था। केंद्र शासित प्रदेश आठ हैं। पहला है अंडमान निकोबार, दूसरा है चंडीगढ़, तीसरा है दादर और नागर हवेली एवं दमन और दीव, चौथा है दिल्ली, पांचवा है लद्दाख, छठा है लक्षद्वीप, सातवां है जम्मू कश्मीर और आठवां है पुदुचेरी। अगला क्वेश्चन है सेफेलोकॉडल से पूछा गया था, जिके जिसको मस्तकाधोमुखी विकास क्रम का नियम कहते हैं, जिसमें विकास लंबवत शीर्ष से पैर की ओर होता है। पठन वैफल्य के बारे में पूछा गया था, अधिगम अक्षमता, पठन वैफल्य यानी डिसलेक्सिया के बारे में पूछा गया था। तो डिसलेक्सिया क्या है? पठन संबंधी समस्या है। डिसग्राफिया लेखन संबंधी समस्या है। डिस्को डिस्कैलकुलिया गणित कौशल संबंधी समस्या है। डिसलेक्सिया गतिक कौशल संबंधी समस्या है। ये देखिए गड़बड़ है। डिस्फेजिया है वाक क्षमता संबंधी विकार है। डिस्मोर्फिया भ्रम संबंधी समस्या है। डिस्थीमिया गंभीर तनाव संबंधी समस्या है। प्रोजेरिया कम आयु में वृद्ध दिखना। अफेजिया भाषा संप्रेषण संबंधी समस्या है। डिमेंशिया स्मरण शक्ति संबंधी समस्या है। और बुलमिया बुलिमिया भोजन ग्रहण संबंधी समस्या ये। स्टीफन क्रेसन के द्वितीय भाषा अधिग्रहण के सिद्धांत की पांच परिकल्पनाएं हैं। स्टीफन क्रेसन के बारे में पूछा गया था, जिन्होंने सेकेंड लैंग्वेज एक्विजिशन थियरी दिया हुआ है, जिसमें अधिग्रहण सीखने की परिकल्पना है, मॉनिटर पर, परिकल्पना है, इनपुट परिकल्पना है, प्रभावी फिल्टर परि, परिकल्पना है और प्राकृतिक आदेश परिकल्पना है। इसी के बारे में पूछा जाता है इसमें कौन कौन से हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था बोधगम्य निवेश के बारे में, वाइगोत्स्की के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, कोहलबर्ग के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, अधिगम कठिनाई के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा कारक शिक्षा में समावेशन में बाधक है, शिक्षा के समावेशन में बाधक है के समावेशन। एक क्वेश्चन पूछा गया था वाइगोत्स्की ने किस अधिगम को सुसाध्य में महत्वपूर्ण माना है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक एक क्वेश्चन एडीएचडी से पूछा गया था, जिसका मतलब है attention deficit hyper activity disorder, यानी ध्यान अभाव सक्रियता विकार, जिसमें आत्मविश्वास में कमी आती है, रिश्तों में परेशानी और स्कूल या काम में परेशानी हो सकती है। एक क्वेश्चन जीन पियाजे के संरक्षण प्रत्यय से पूछा गया था। एक जेंडर भूमिका से पूछा गया था। जेंडर भूमिका है लैंगिक भूमिका, सामाजिक मानदंडों का एक समूह है जो उन व्यवहारों के प्रकारों को निर्धारित करती है जिन्हें आमतौर पर लोगों के लिए उनके वास्तविक या कथित लिंग या लैंगिकता के आधार पर स्वीकार्य, उपयुक्त या वांछनीय माना जाता है। जन्मजात कारक के बारे में पूछा गया था। अधिगम कठिनाइयों को पहचानने के तरीका के बारे में पूछा गया था। सीसीई के बारे में सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में पूछा गया था, जिसका फुल फॉर्म होता है continuous and comprehensive evaluation. CCE बच्चों के विकास के समस्त क्षेत्रों एवं सतत एवं नियमित आकलन है, जिसमें विभिन्न विधियों एवं उपकरणों के माध्यम से बच्चों का आकलन किया जाता है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में तीन शब्द हैं, सतत, व्यापक एवं मूल्यांकन। RTE right to education act 2009 में इस बात का उल्लेख किया गया है कि मूल्यांकन एक व्यापक एवं सतत प्रक्रिया है। गणित में डाइस यानी पासा के बारे में पूछा गया था। वेन हिले के सिद्धांत के बारे में पूछा गया है, जो कि ज्यामिति स्तर के बारे में बताते हैं। वेन हिले के मॉडल का सिद्धांत बताता है कि छात्र ज्यामिति कैसे सीखते हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने बताया था, जिसके पांच स्तर है और चार लेवल हैं। लेवल जीरो से स्टार्ट है, लेवल जीरो प्रत्यक्षीकरण है, विश्लेषण है, लेवल वन, लेवल टू है अनौपचारिक निगमन या अमूर्तता, लेवल थ्री है औपचारिक निगमन और लेवल फोर है दृढ़ता। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि एक हज़ार के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, तो एक हज़ार का गुणनखंड करेंगे तो ये हो जाएगा दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस, पंजे एक सौ पच्चीस, दोने दो सौ पचास, पाँच सौ और एक हज़ार। ये दो का क्यूब हो जाएगा गुणे पाँच का क्यूब हो जाएगा। इसके घात को जोड़ लेंगे तीन प्लस तीन, तो ये हो जाएगा छः। यही हो जाएगा आपका आंसर। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। अगर वीडियो में कोई कमी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। जय हिंद।